हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Priti Jain और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं रिसेंटली मैंने जो kurti के वीडियो अपलोड किए हैं वो। तो यहाँ पर मैंने साड़ियों से और फैब्रिक से जो कुर्तियाँ बनाई हैं वो सारी मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो अगर आपको कोई भी डिज़ाइन पसंद आए तो आप उनका वीडियो मेरे चैनल या Facebook Page से देख सकती हैं। तो सबसे पहला पीस जो मैं आपको दिखा रही हूँ वो है नायरा कट kurti. तो देखिए यहाँ पर मैंने जो भैरूगढ़ प्रिंट का कपड़ा आता है उसकी ये kurti तैयार की थी और यहाँ स्लीव्स में भी डिज़ाइन बनाया हुआ है और इसमें मैंने सिर्फ अपर बॉडी पार्ट में अस्तर लगाया है और साइड से ये इस तरह से ओपन है जैसे कि नायरा कट में होता है। और ये आप इसका पिक देख रहे हैं और ये kurti पहनने के बाद बहुत ही अच्छी लगती है और चूँकि ट्रेंड में है नायरा कट kurti तो आप एक सिंपल सूट के पीस से भी इस kurti को बना सकते हैं। अब सेकंड पीस जो मैं आपको दिखा रही हूँ वो है काफ्तान kurti और जैसा कि आपको भी पता है कि काफ्तान इस समय बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। तो देखिए ये मैंने वी नेक में काफ्तान kurti बनाई हुई है, आप इसका पिक देख रहे हैं। और ये काफ्तान मैंने सिर्फ दो मीटर कपड़े में से बनाया है। ये भी भैरूगढ़ प्रिंट का कपड़ा है और इसका जो लुक है वो बहुत ही अमेजिंग आता है। अब देखिए तीसरा पीस है, ये साड़ी में से बनाई हुई kurti है। इसकी साड़ी को भी मैंने कई बार वेयर किया है, उसमें मैंने वीडियो भी बनाए हैं, आपने उसका पिक भी देखा होगा। उसी साड़ी में से मैंने ये kurti तैयार की है। इसे हम आलिया भट्ट स्टाइल kurti भी कहते हैं, इसे लोटस नेक वाली kurti भी बोलते हैं और ये इसका लुक है जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। इसमें मैंने ये चूड़ीदार स्लीव्स बनाई हुई हैं, पहनने के बाद बहुत ही अच्छा इसका लुक आता है। तो इसकी तरह से अगर आपके पास भी जॉर्जेट या शिफॉन में कोई साड़ी हो, प्रिंटेड कोई साड़ी हो, तो आप भी उसमें से इस तरह की आलिया स्टाइल kurti बना सकती हैं। अब नेक्स्ट जो मैंने kurti बनाई थी वो इस तरह से थी, अम्ब्रेला kurti है। सिंपल मैंने इसे बटर फैब्रिक से तैयार किया है और इस kurti के ऊपर मैंने जो श्रग बनाया है वो भी एज ए kurti भी आप पहन सकते हैं, श्रग के रूप में भी पहन सकते हैं। उसे मैंने साड़ी में से बनाया है और इसके भी मैंने सिर्फ अपर बॉडी पार्ट में लाइनिंग का यूज़ किया है और उसके बाद नीचे इसमें हमने लाइनिंग नहीं लगाई है। ये आप इसका पिक देख रहे हैं और इसका जो लुक है वो बहुत ही अच्छा आया है। और इस तरह से आप किसी भी सॉफ्ट मटेरियल की साड़ी से ये kurti को तैयार कर सकते हैं, जैसे आप एज ए श्रग भी पहन सकते हैं और एज ए kurti भी। अब नेक्स्ट वीडियो जो है वो इस तरह की kurti का है। यहाँ पर मैंने एक बॉटम फैब्रिक वाले कपड़े में से, मतलब जो सिंपल कपड़ा होता है ना जिसमें नीचे बॉटम में डिज़ाइन होता है, उस फैब्रिक में से मैंने ये kurti को तैयार किया है। और देखिए यहाँ पर इस तरह से मैंने स्लीव्स बनाई है, ऊपर पफ है, नीचे ये कफ लगाकर इसकी स्लीव्स तैयार की है। और जो बॉटम में कपड़ा था उसी से हमने ये वी नेक का डिज़ाइन इस तरह बनाया है कि ये ऊपर की साइड से जैकेट जैसा लुक देती है। बॉटम फैब्रिक वाला भी अगर कोई आपके पास फैब्रिक है, रेयॉन फैब्रिक है, तो उसमें इस kurti का लुक बहुत अच्छा आएगा।
अब ये जो नेक्स्ट kurti मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए वो इस तरह की है। बोट नेक kurti मैंने तैयार की है। यहाँ पर स्लीव्स में मैंने थोड़ा सा अलग से डिज़ाइन लगाया है, ये इस तरह से, और पफ स्लीव्स ही है, अम्ब्रेला kurti है, सिंपल विदाउट लाइनिंग की kurti है। चूँकि ये कॉटन फैब्रिक है अच्छा वाला, तो इसमें लाइनिंग की भी कोई ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए इस तरह से इसका लुक आया है। तो आप भी कॉटन फैब्रिक से इस तरह की सिंपल एंड सोवर kurti तैयार कर सकते हैं। और उसके बाद लास्ट जो पीस है जो मैंने वेयर कर रखा है, यहाँ पर मैंने इलास्टिक वाली ये पफ स्लीव्स बनाई हुई है। तो ये मैंने वीडियो तैयार किया था एक बनी हुई kurti को रखकर ही किसी फैब्रिक को कट करना और उस kurti को तैयार करना। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। अगर आप अपनी kurti को ईजीली बिना किसी मेज़रमेंट के कट करना चाहती हैं तो आप फैब्रिक को रखिए और उसके ऊपर अपनी बनी हुई जो आपकी ठीक नाप की kurti हो उसे रखिए और फटाफट कट कर लीजिए। तो इस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। और वो kurti को ये तैयार किया है मैंने और इसका लुक बहुत ही अच्छा आया है। तो ये कुछ kurti के वीडियो थे जो मैंने रिसेंटली अपलोड किए हैं। अगर आपने इसमें से कुछ मिस किया हो तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, पेज को फॉलो कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।